नमस्कार साथियों, न्यूज़ क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं। नागरिकता संशोधन बिल इस समय कानून बन चुका है, लेकिन 11 दिसंबर को जब ये राज्यसभा में प्रस्तुत हो रहा था और असम और पूर्वोत्तर के बहुत सारे इलाके विरोध प्रदर्शन में धधक रहे थे, तभी सरकार के सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय की तरफ से एक एडवाइजरी जारी होती है और कहा जाता है कि प्राइवेट टीवी चैनल वो सामग्री ना दिखाए जिससे हिंसा को उकसावा मिल सकता है और जो राष्ट्र विरोधी नजरियों को प्रोत्साहित कर सकता है। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं पत्रकार परंजॉय। तो परंजॉय, आप तो प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के सदस्य भी भूतपूर्व रह चुके हैं, 43 साल आपको पत्रकारिता करते हुए हो गया, 42 साल पत्रकारिता करते हुए हो गया, मीडिया एथिक्स आप पढ़ाते भी थे, तो आप इस एडवाइजरी को किस तरीके से देखते हैं?
बयालीस साल। देखिए, सूचना और प्रसारण मंत्रालय कहेंगे कि ये सूचना में नया क्या है। यह पचपन साल का एक पुराना कानून है, वहाँ पे लिखा हुआ है कि जो भी निजी चैनल है, एक प्रोग्राम कोड है, ये कहते हैं कि ऐसा मत कीजिए जो आ, लोगों को भड़का देते हैं, ऐसा मत कीजिए जो देश की अखंडता के खिलाफ है। तो मेरा कहना है, देखिए, वो सरकार कुछ भी कहे, विरोधी दल का जो हमारे सांसद उसी आ, वो आपका शुक्रवार दिन साफ साफ कहा, ये एडवाइजरी नहीं है।
हम्म,
जैसे ravish kumar ने कहा ना, एक तरह से एक फ़रमान की तरह, हाँ, क्योंकि वो नहीं चाह रहे कि निजी टेलीविज़न चैनल दिखाए कि असम में, मेघालय में, त्रिपुरा में क्या हो रहा है।
फरमान
एक तरह से और
बहुत कम निजी चैनल तो दिखाते हैं उसमें भी।
और वो भी जो दिखाते हैं, आज असम में लोग बहुत नाराज हैं, हजारों लोग सड़क में चले गए। और देखिए, और भी विरोधी दल का जो सांसद है, ये कहा एक तरह से वापस हम वो आपातकालीन समय जो पचहत्तर और सतहत्तर साल के बीच थे, एक तरह से वापस हम वापस चले गए। और देखिए, मेरा कहना है कि आप जो भी सत्य में हैं, वो नहीं चाहते हैं कि हमारे पत्रकार मित्रों ने उनसे कठिन सवाल उठाए, मगर ये जो सरकार है, मैं समझता हूँ ऐसे सरकार, मैं तो मेरा बयालीस साल पत्रकारिता में वो आपातकालीन समय के बाद मैंने कभी नहीं देखा।
हम्म,
वो एकदम असहमति को स्वीकार न करने के लिए तैयार नहीं है, वो वो बर्दाश्त न कर पाता, न कर पाना।
हम्म,
और एक तरह से आप जो कहेंगे इनटॉलरेंस या
असहिष्णुता। हम्म,
असहिष्णुता हम हर जगह देख रहे हैं।
हम्म,
सरकार ये मानेंगे नहीं, सरकार कहेंगे नहीं नहीं देखिए ये एक चैनल वो चैनल हमारे खिलाफ कर रहे हैं। मगर हम जिस तरह से आज पूरा जो माहौल बदल गया, मैं तो बहुत ही दुखी हूँ। और देखिए गुवाहाटी में क्या हुआ, एक निजी टेलीविज़न चैनल पराग न्यूज़ सीआरपीएफ जो केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, जो असम का पुलिस, उनका दफ्तर में यहाँ चला गया, लोगों को मारा वहां पे जाके।
हम्म,
और आप देखिए राज्यसभा में जो इस विषय के ऊपर जब चर्चा चल रहे थे, जब हमारे गृह मंत्री Amit Shah के खिलाफ लोग जबरदस्त चिल्ला चिल्ली कर रहे थे, अचानक राज्य से भी राज्यसभा टेलीविजन का जो लाइव ब्रॉडकास्ट था ये बंद हो बंद कर दिया।
बंद कर दिया। हम्म।
तो एक तरह से हम लग रहे कि पूरा हमारा जो माहौल है, जो सत्य में है, जो भी उनके खिलाफ कुछ भी कहें उसमें सच है, सच्चाई है, वास्तव है या नहीं है, वो एकदम टॉलरेट करने के लिए तैयार नहीं है।
हम्म।
असहमति को एकदम ना स्वीकारना आज ये माहौल बन गया।
तो सरकारें चाहती क्या है कि केवल उन्हीं का पक्ष रखा, पक्ष दिखाया जाए, यही राष्ट्र के साथ है।
यही चाहते, यही चाहते।
जबकि अभी सीएसडीएस का सर्वे आया है, वो कह रहा है कि पूर्वोत्तर के लगभग 80% जनता इस बिल के विरोध में है। तो अगर उनकी बातों को नहीं दिखाया जाएगा तब तो वो हिंसा भड़केगा ही भड़केगा।
ये सरकार समझ नहीं रहा है। और देखिए, मैं बहुत आश्चर्य हो गया जिस दिन आपका रात के समय, जब ये रात का 12 बजे के बाद ये जो आपका नागरिक का जो संशोधन, जो कानून जो उस समय बिल था, अब कानून बन गया, किस तरह से उस समय भी आप देखिए जो लोग कह रहे हैं लोकसभा में, लोकसभा के फ्लोर में, आप टीवी में देख रहे हैं सब कुछ, मगर बाद में जब वो लिखित रूप में आते हैं, बहुत सारे चीज़ हमारे अध्यक्ष महोदय उनका दफ्तर हटा देते हैं।
बिल।
और मैं बहुत आश्चर्य हो गया, अनकरेक्टेड नॉट फॉर रिपोर्टिंग कहते हैं, मगर आप देखिए क्या क्या उन्होंने हटा दिया।
हम्म,
हमारा Asaduddin Owaisi जो हैदराबाद का सांसद है, वो कह रहे हैं कि होम मिनिस्टर या गृह मंत्री का नाम इसराइल का डेविड बेन गुरियन या हिटलर, जर्मनी का एडोल्फ हिटलर के साथ लिखा जाएगा, ये उन्होंने हटा दिया।
हम्म।
हमारे कांग्रेस का Adhir Ranjan Chowdhury बोला कि हम ये बिल पसंद नहीं करते हैं, ये भी उन्होंने काट दिया। हमारे आरएसपी रेवोल्यूशनरी सोशलिस्ट पार्टी, एक तरह से जो क्रांतिकारी समाजवादी पार्टी है केरला का, एन के प्रेमचंद्रन, उन्होंने बोला कि ये बिल देश को बांट रहे हिंदू और जो हिंदू नहीं है, ये भी वहाँ रिकॉर्ड से हटा दिया।
हम्म,
तो मैं आश्चर्य हो गया, ये सरकार जिस तरह से आज मीडिया के साथ कर रहे हैं, वो क्या चाहते हैं कि हर पत्रकार, हर चैनल, हर अखबार, हर वेबसाइट की सरकार का गुणगान करे। तो एक तरह से पूरा मीडिया के सरकार का विज्ञापन एजेंसी बन जाएगा, उनका पब्लिक रिलेशंस डिपार्टमेंट बन, बन जाएगा। यही स्थिति हो गई आज। और आप देखिए, दुख का बात यह है, आज लोक माध्यम के बहुत सारे संस्था में एक तरह से आर्थिक संकट से जा रहे हैं। विज्ञापन कम हो गया, इंटरनेट के युग में लोग कुछ जो पढ़ रहे हैं वो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उसके लिए पैसे देने के लिए तैयार नहीं है। तो ये पूरा विश्व में हो रहा है। और हमारे देश में देखिए जिस तरह से सबसे बड़ा विज्ञापनदाता कौन है? भारत सरकार है। चुनाव के पहले सबसे बड़ा विज्ञापनदाता कौन थे? भारतीय जनता पार्टी। तो वो चाह रहे कि सबके मुंह बंद हो जाए। और दुख की बात है कि सचमुच हम एक जगह में आके पहुंच रहे कि हम अपने आप को क्या लोकतंत्र कह सकते हैं। मैं और उदाहरण दे दूं दो चार।
हम्म
एनडीटीवी का Prannoy Roy और राधिका राय, उनके खिलाफ कुछ केस चल रहे हैं, उसके ऊपर मैं जाना नहीं चाहता हूं, मगर भारतवर्ष से बाहर जाने की नहीं अनुमति मिला।
हम्म।
वो बोला हमारा रिटर्न टिकट है, उनका सत्तर साल हुआ वो विदेश में जा रहे थे उनका जन्मदिन के लिए, उनको जाने नहीं दिया। आप देखिए प्रशांत कनौजिया और उसके साथ और भी लोग थे। एक महिला कुछ आरोप लगाया उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आदित्यनाथ का खिलाफ, उन्होंने दिखाया और उनको जेल में डाल दिया। और उत्तर प्रदेश सरकार का जो वकील वो बोला ये आप लोगों को भड़का रहे, ये बहुत खराब है। फिर सुप्रीम कोर्ट का जो सबसे उच्च न्यायालय है उनका जज इंदिरा बनर्जी बोला नहीं नहीं इनको जाने दो, ऐसा मत करो, जेल में मत रखो। और भी ऐसे उदाहरण बहुत है। आपका विनय जायसवाल पत्रकार, वो दिखाया कि एक प्राथमिक विद्यालय में बच्चों को खाना नहीं मिल रहा है, रोटी के साथ नमक मिल रहा है, वो तस्वीर खींचा, उनको भी सब लोग देशद्रोही बन जाता है। जो भी आज सरकार के खिलाफ कुछ भी कहते हैं, एक भी सवाल उठाते हैं, वो पाकिस्तानी बन जाते हैं या देशद्रोही बन जाते हैं। ये बहुत, ये माहौल बहुत ही खराब है। ये
इस इस बिल के शुरुआत में लिखा गया कि कभी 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 पहले भी ऐसा किया गया है, लेकिन हम देखते हैं कि hindu muslim debate होते रहते हैं, सांप्रदायिकता का माहौल बनाता बनाया जाता रहता है, लेकिन अभी तक इन सारी चीज़ों पे आप आम जनता से भी पूछिए, लोग जो Modi समर्थक हैं वो लोग कहते हैं कि गोदी मीडिया बन चुकी है, लेकिन अभी तक इस पे कोई रेगुलेशन नहीं हुआ। और जहां पे 80 फीसदी लोग एक बिल का विरोध कर रहे हैं, वहां पे कंटेंट दिखाने पर ऐसी बात की जा रही है, तो ऐसा कैसे?
बहुत ही खराब समय से हम लोग जा रहे हैं और मैं बहुत दुख से ब-, ब-, कहना चाहता हूँ कि सचमुच ऐसा हम जाएंगे तो हमारे देश में लोकतंत्र का कुछ बाकी नहीं रहेगा। अगर आप अभि अभिव्यक्ति का स्वतंत्रता आप ख़त्म कर देंगे और किस तरह से आप ये जो एडवाइज़री, हम वापस जा रहे हैं वो सूचना और प्रसारण मंत्रालय का जो एडवाइज़री था, जो सलाह उन्होंने दिया, आप कह रहे कि राष्ट्र विरोधी राष्ट्र विरोधी एटीट्यूड्स एटीट्यूड्स का मतलब क्या है?
हम्म हाँ।
कौन है राष्ट्र विरोधी? अभी भी देखिए उन्नीस दो जो हमारा संविधान में है, जो आर्टिकल 19 टू वो भी लिखा है कि अभिव्यक्ति का स्वतंत्रता के ऊपर एक अंकुश है, एक युक्तिगत प्रतिबंधन है। ये क्या है? रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस। कौन कहेगा क्या युक्तिगत है या नहीं है? यही आज दुख के बात है जो सत्य में है। मैं समझता हूँ कानून का दुरुपयोग कर रहे हैं। कोई भी हमारे बड़ा एक उद्योगपति Rahul Bajaj ने भी कहा लोग डरे हुए हैं अपने मत जो भी कहना है सवाल उठाने के लिए। Amit Shah को कहा, एक सार्वजनिक मंच से कहा। तो इंदिरा गांधी के समय पचहत्तर से सतहत्तर उन्होंने जो भी उनको सरकार के खिलाफ कहा उनको जेल में डाल दिया। क्या हम वापस जा रहे हैं उसी समय में? लग रहा है कि घूम फिर के आप नहीं लिख रहे कि ये भी एक आपातकालीन समय है, मगर सरकार जो भी कह रहे ये भी बंद। आपने कश्मीर में साढ़े तीन महीना आपने इंटरनेट बंद कर दिया, आप इंटरनेट गुवाहाटी में, शिलोंग में सब बंद कर दिया। तो Modi जी खुद जब सोशल मीडिया जाके ट्विटर में जाके कह रहे कि सब शांतिपूर्ण है, स्थिति साधारण है, असम का लोग वो भी नहीं देख पा रहे क्योंकि उनका इंटरनेट का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे। ये बहुत ही आश्चर्य बात है।
शुक्रिया इस पर हमसे बातचीत करने के लिए। नागरिकता में यह भी शामिल है कि नागरिक को जानने का हक हो, उसकी असहमतियां सूचना प्रसारण करने वाले तंत्रों से दिखाई जाएं। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।